Hello friends, welcome back to my knitting channel, जिसकी आज की वीडियो में हम सिंगल कलर का ये डिज़ाइन बनाना सीखेंगे। देखिए, बहुत इजी ये डिज़ाइन है। एक सिलाई में तो हमें इसकी एक भी फंदा नहीं बुनना है और रॉन्ग साइड की सभी सिलाइयाँ उल्टे बुनते हुए कंप्लीट होंगी। दो सिलाइयों का ये डिज़ाइन है, तो चलिए इसको हम बनाना शुरू करते हैं। देखिए, यहाँ पर हमने फंदे लिए हैं फाइव के मल्टीपल में प्लस टू, तो यहाँ इस ट्यूटोरियल में हम सेवनटीन फंदे, सत्रह फंदों पर इसको बनाना सिखा रहे हैं। फाइव के मल्टीपल में पंद्रह प्लस टू सत्रह। तो चलिए इसकी फर्स्ट रो राइट साइड से हम बनाते हैं। देखिए, राइट साइड फर्स्ट रो में हमें एक भी फंदा नहीं बुनना है, लेकिन हम क्या करेंगे, देखिए पहले दो फंदे तो हम बिना बुने रखेंगे। देखिए, दोनों फंदे हमने ऐसे ही स्लिप कर लेने हैं। इसके बाद धागा आगे लाएंगे, धागा आगे लाकर तीन फंदे स्लिप करेंगे। देखिए, सभी फंदों को हम यहाँ पर स्लिप करते जा रहे हैं। तीन फंदे हमने स्लिप किए, फिर धागा पीछे करेंगे, अब दो फंदे स्लिप करेंगे, धागा आगे लाकर तीन फंदे स्लिप करेंगे। तो जब हम धागा आगे लाएंगे हमें तीन फंदे स्लिप करने हैं। सभी राइट साइड की सिलाइयाँ हमें इसी तरह से बनानी है। देखिए, धागा पीछे किया, धागा पीछे करके हम दो फंदे स्लिप करेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, तीन फंदे स्लिप करेंगे, धागा पीछे करके दो फंदे स्लिप करेंगे। देखिए, दोनों फंदे हमें ला, हमारे लास्ट के हैं, इन दोनों को हमने स्लिप कर लिया। तो देखिए, पहली सिलाई में हमने यहाँ पर एक भी फंदा नहीं बुना है। रॉन्ग साइड में आ जाते हैं। रॉन्ग साइड की इस दूसरी सिलाई में हम सभी फंदों को उल्टा बुनेंगे। देखिए, क्योंकि हमने इस पहले फंदे को राइट साइड में स्लिप किया था, इसलिए हम इस, इसको यहाँ पर स्लिप नहीं करेंगे। सभी फंदों को हमें उल्टा बुन लेना है। देखिए, सभी सब फंदों को हमने उल्टा बुनते हुए अपनी रॉन्ग साइड की रो कंप्लीट कर ली। अब इन्हीं दो सिलाइयों को हमें बार बार रिपीट करना है, तो चलिए एक बार फिर से करते हैं। देखिए, पहले दो फंदे स्लिप करेंगे, ये दोनों फंदे हमने स्लिप कर लिए, धागा आगे लाएंगे, तीन फंदे स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, स्लिप।
ये देखिए, इस तरह से हम पहली सिलाई की तरह ही इसको बनाते जा रहे हैं। देखिए, फर्स्ट रो को रिपीट करते हुए यहाँ पर हमने इस सिलाई को बना लिया है। देखिए, डिज़ाइन हमारा दिखना शुरू हो गया है। रॉन्ग साइड में आ जाते हैं, सभी फंदों को उल्टा बुनेंगे। ये देखिए, रॉन्ग साइड भी हमारी कंप्लीट हो गई है। इस तरह से देखिए, हमने यहाँ पर चार सिलाई बनाई। दो सिलाइयों को ही हमने दो बार यहाँ पर रिपीट किया है। इस डिज़ाइन को इस तरह से बनाने के लिए हम इसी तरह से इन सिलाइयों को रिपीट करते जाएंगे। देखिए, कितना सुंदर ये डिज़ाइन हमारा आ गया है। अभी यहाँ पर हमने देखिए सिर्फ इसके चार बार हमने इसको राइट साइड से और चार बार रॉन्ग साइड से बनाया है। इतने में ही ये डिज़ाइन कितना सुंदर दिख रहा है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। Thank you.